गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम आपको कोन के बारे में बताएँगे। राइट सर्कुलर कोन क्या फिगर होती है, कैसे उसका वॉल्यूम निकालते हैं, कैसे इसका हम कर्व सरफेस एरिया निकालते हैं, कैसे हम इसकी स्लैंट हाइट निकालते हैं, everything everything will be discussed here in very easiest way. देखिए ये जो आ, कोन है, कोन की जो फिगर है वो इस प्रकार की होती है। This is cone, this is cone. इसे ए आप नेम नेम कर सकते हैं, B C and O dash. This is slant height L, this is slant height of cone, this is vertical height of cone and it is 90, and this is the radius of cone, radius of cone है। ओके, स्लैंट हाइट, जो स्लैंट हाइट होती है इसको पहले देखें कैसे निकलेगी। स्लैंट हाइट ऑफ कोन, ये जो फिगर है मैथमेटिक्स में इसे कोन के नाम से जानते हैं और हिंदी में इसको शंकु कहा जाता है। क्या कहा जाता है? शंकु। There are so many example कि जो आपको बर्थडे बॉय की जो कैप होती है वो भी कोन होती है, और हम जब आइसक्रीम लेते हैं वो भी कोन बोलते हैं, तो वो भी इसकी फिगर आप देख सकते हैं। Slant height L is equal to कैसे फाइंड आउट करेंगे? Root H square plus R square. ऐसा क्यों होता है? क्योंकि अगर ये 90 है, आपको पता है कि राइट एंगल ट्रायंगल बनता है, तो हाइपोटेनियस का square equal to H square plus R square, and जब एल निकालें तो root H square plus R square, ये आ जाएगी। पीछे जो भी यूनिट होगी वो आ जाएगी। एल निकालना आपको आ गया, ठीक है। अब हमने देखा volume of cone, volume of cone V is equal to क्या होता है? One upon three pi R square H, और पीछे से क्या लगा देते हैं यूनिट के ऊपर थ्री, क्योंकि ये वॉल्यूम है। अब हमने देखा curved surface area of cone is equal to pi R L, slant height का इंटू होता है पाई आर एल, और यूनिट पे क्या लगा दिया जाता है? स्क्वायर। अब हमको टोटल सरफेस एरिया चाहिए, total surface, total curve surface area, total curved surface Area of cone. इसके लिए क्या करेंगे हम, पहले कर्व सरफेस एरिया लिखेंगे, curved surface area, curve surface area plus area of base, area of base. क्योंकि अभी इसमें जब कर्व सरफेस एरिया होता है उस समय बर्थडे बॉय की एक कैप है, जब आप आइसक्रीम बनेगी तो आइसक्रीम नीचे से क्लोज करना पड़ेगा, इसको पूरे को बंद करना पड़ेगा। बंद करेंगे तो इसको हमें यहाँ पर क्लोज करने के लिए कुछ लगाना पड़ेगा। बेस कैसा है इसका, सर्कल का है। सर्कल का एरिया आपको, अ, सिलेंडर में बताया है। अगर सिलेंडर आपने नहीं देखा तो पीछे का वीडियो जा कर के आप अवश्य देखें, उसमें सिलेंडर एंड हॉलो सिलेंडर के बारे में पूरी तरह से अच्छी जानकारी दी गई है। कर्व सरफेस एरिया क्या है इसका, pi R L. Area of base क्या हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर. क्या कॉमन है इसमें, पाई आर. यहाँ से क्या बचा, एल प्लस आर. एरिया है इसलिए हम क्या लिखेंगे, यूनिट का स्क्वायर लिखेंगे। तो ये आपका पहला formula, second one, third one and four one. आपने ये देखा होगा फॉर्मूला पढ़ते समय कि इसमें कुछ न कुछ, जैसे ये हमारा सिलेंडर में भी आया था, area volume of cylinder pi R square H होता है। इसका मतलब कोन का रिलेशन वॉल्यूम से है। कोन की जो फिगर है वो वॉल्यूम से ही आती है। अब जरा आप देखेंगे किस तरह से आती है। जैसे हमने अपने पीछे वाले वीडियो में देखा है, this is cylinder, this is cylinder, okay. इसमें से देखिएगा, यदि हम यहाँ मैच करेंगे इसको यूँ करके और यूँ, तो ये जो फिगर आपको दिखाई दे रही है इसके अंदर, ये किसकी है, कोन की है। किसकी है, कोन की। It means cone is received या, अ, cone comes from wall, cylinder. इसलिए जो, अ, सिलेंडर का जो वॉल्यूम होता है उसका वन थर्ड वॉल्यूम होता है कोन का। किसका होता है, ये पूरी फिगर आपको कोन की दिख रही होगी। जब आप एक्सरसाइज में क्वेश्चन करेंगे तो उसमें वॉल, अ, सिलेंडर एंड कोन के मिसलेनियस क्वेश्चंस का आप फेस करेंगे। दोनों चीज़ क्लियर होंगी तो आप बहुत ईजिली कर सकते हैं। Thanks for watching video.